नमस्कार दोस्तों, welcome to World Affairs now. अब तक आपने हो सकता है कि कुछ आर्टिकल्स देखे हो जहां पर लिखा है कि इंडिया एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस आ रहा है और हमको दस हज़ार करोड़ से ऊपर पे करने होंगे to K N P L C. Now first of all ये जजमेंट आई कहाँ से है ये मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे ये है एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत। हमको यहाँ पे जाना होगा यूरोप की तरफ। तो अगर मैं यहाँ पे जूम करूँ टुवर्ड्स दी नेदरलैंड्स तो यहाँ पे आप देखेंगे ये यूरोप है और नेदरलैंड्स के यहाँ पे बाय the way Netherlands की जो राजधानी है ये है एम्स्टर्डम। इनका एक बहुत ही फेमस शहर है द हेग। वहाँ पे आपको मिलेगा परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन। यहाँ पे आप देख पाएंगे, ये मैं जूम इन कर रहा हूँ तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन। अब लोग काफ़ी बार कंफ्यूज कर जाते हैं कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस क्या है और परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन क्या है। देखो ये दोनों आपको मिलेंगे सेम बिल्डिंग में, मगर ये दोनों बिल्कुल डिफरेंट है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जुड़ा हुआ है यूएन से, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ये प्रॉपरली यूएन से जुड़ा नहीं हुआ। और परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का काम ये है कि जो भी इश्यूज होते हैं कंट्रीज के, कंपनीज की इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, टैक्स से रिलेटेड, वहां पर ये सुनाते हैं जजमेंट। तो अगर मैं सर्च करता हूँ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, यहाँ पे आप देखेंगे तो फिर से मुझे यहाँ पर यही जो बिल्डिंग है दिखेगी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की। अच्छा, जजमेंट सुनाई किसने है ये समझ में आ गया। अब जानते हैं यहाँ पे कि केस था क्या, क्यों इंडिया को 1.2 बिलियन से भी ज़्यादा हो सकता है पे करने हो cairn Energy को। ये जो कंपनी है इससे हम केस हारे हैं। अब पहली बात जो इसकी प्रोनाउंसिएशन है ये cairn नहीं है, आर को हम प्रोनाउंस नहीं करते, इसको हम बोलेंगे cairn Energy. और ये वैसे कंपनी है यूके की, इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे एडिनबर्ग में। और इसका जो शेयर है ये आज के समय लिस्टेड है लंदन स्टॉक एक्सचेंज में। और जैसे ही ये न्यूज़ आई कि भारत सरकार को पे करने होंगे यहाँ पर cairn Energy को इतना इतना अमाउंट, तो सीधा इनका शेयर आज आज में करीब पहले 30% उठा, फिर अभी भी आप अगर देखोगे तो ऑलमोस्ट 21% अप है, क्योंकि बहुत बड़ी न्यूज़ है इनके लिए, बहुत सारा पैसा है। ये कोई कंपनी ऐसी नहीं है कि ट्रिलियन डॉलर की कंपनी है, इनके लिए बिलियन का भी इस तरीके से पैसा आना it is a huge thing. So discuss करते हैं इस टॉपिक को। मगर आगे बढ़ने से पहले सिंस हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कोर्ट्स की, तो आपसे क्वेश्चन मैं पूछूंगा। अभी के लिए जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है शरद अरविंद बोबडे जी, ये इंडिया के कौन से चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है? 46, 47, 49, 48। आप सबको पता है, कमेंट सेक्शन में आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, मैं अगले साल मतलब कि जनवरी 2021 से आपके लिए फ्री UPSC टेस्ट सीरीज लेके आऊंगा। ऑलरेडी आपको पता होगा कि मेरे चैनल पर एसएससी, बैंक और वेरियस और एग्जाम्स के लिए मैं अपलोड करता हूं daily current affairs MCQ series. यहाँ पे ये वीडियो है, आप वीडियो पे क्लिक करोगे, नीचे यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा Unacademy Pledge, इसको आप अगर क्लिक करेंगे तो ये जो टेस्ट सीरीज है ये ओपन हो जाएगी। यहाँ पे हर तीन दिन में आपको फ्री टेस्ट मिलता है और जो टॉप थ्री परफॉर्मर्स होते हैं इस टेस्ट सीरीज में उनको मिलते हैं अमेजॉन गिफ्ट वाउचर। मगर ये जो टेस्ट सीरीज है ये प्राइमरली फोकस्ड है on SSC, bank and other exams. मैं एक सेपरेट टेस्ट सीरीज आपके लिए लॉन्च करूंगा इन जनवरी, जहां पे आपको मिलेंगे UPSC लेवल के questions. This will be absolutely free. Test series के लिए पे करने की आवश्यकता है नहीं। मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगा कि जितने भी नॉलेज रिलेटेड सोर्सेज हैं आपको फ्री में मिले। तो अभी के लिए मैं कहूँगा रेगुलर करंट अफेयर्स अगर फॉलो करने हैं तो सुबह ये वीडियो देखा करो और यहाँ पे ज्वाइन करो Unacademy Pledge. अगर आपसे यहाँ पे कोड मांगे तो कोड डाल देना PD10, ये टेस्ट सीरीज एब्सोल्युटली फ्री है। ना वापस आते हैं टॉपिक पे, डिस्कस करते हैं कि हमें क्यों पे करने होंगे billions of dollars to Cairn Energy. Cairn Energy है एक यूके बेस्ड कंपनी। आप अगर 2019 का इनका रेवेन्यू देखो तो ये एक बिलियन का आधा था। तो अगर एक 1.2 के आसपास अगर हम 1.3 बिलियन पे करते हैं इनको, तो इनके लिए ये बम्पर कमाई होगी। ये इसका डिविडेंड बांटेंगे, शेयर इनका काफ़ी भागेगा। So it is great news for this company. अच्छा, इनकी कहानी क्या है, क्यों हम इनको पे कर रहे हैं, केस कैसे शुरू हुआ? देखो, cairn Energy ने बहुत साल पहले एक इंडिया में वेंचर ओपन किया था जिसका नाम था केन इंडिया। इनका फोकस था ऑयल और नेचुरल गैस सेक्टर में और इन्होंने कुछ हद तक मैं कहूँगा अच्छा काम भी किया। 1999 से लेकर 2003 के आसपास राजस्थान के एरिया में इन्होंने काफ़ी सारी ऑयल और नेचुरल गैस फील्ड्स ढूंढी। अच्छा बिजनेस चल रहा था इनके पास, काफ़ी प्रॉफिट हुआ यहाँ पर इंडिया में। और फिर यहाँ पर दौर आया 2006 से लेकर 2007 का। अब क्या है कि हर कंपनी काफ़ी बार इंटरनल रीस्ट्रक्चरिंग करती है। एक तो है इनकी मेन कंपनी, हेड कंपनी जो है यूके बेस्ड, फिर है केन इंडिया। केन इंडिया से जुड़ी हुई कुछ और कंपनीज होती हैं। एक और यहाँ पे कंपनी है केन इंडिया होल्डिंग। तो केन इंडिया यूके ने क्या किया था, केन इंडिया होल्डिंग के बहुत सारे जो शेयर थे ये दे दिए केन इंडिया को। ये इंटरनल कंपनी के इश्यूज होते हैं एसेट्स लाइबिलिटी को मैनेज करने के लिए, तो ये इन्होंने उस टाइम किया। मगर फिर कई साल बाद क्या हुआ कि इंडिया की जो इनकम टैक्स अथॉरिटीज हैं, इन्होंने केन इंडिया के जो मालिक हैं इनको यहाँ पर यह कहा कि आपने तो बहुत सारे हजारों करोड़ों के जो शेयर्स हैं ये आपने ट्रांसफर किए हैं, ये शेयर तो एसेट माने जाएँगे। और यहाँ पर देखा जाए तो केन इंडिया को कैपिटल गेन हुआ है, तो इसका आपको देना होगा कैपिटल गेन्स टैक्स। Now obviously इस इशू को लेकर केन का जो यूके ऑफिसर उन्होंने कहा कि नहीं, हम एग्री नहीं करते, हम ये टैक्स पे नहीं करेंगे। सबसे पहले उन्होंने ये कहा कि हम जाएँगे I T A T पर, ये है इनकम टैक्स अपीलेट ट्राइब्यूनल। ये इंडिया में जो भी इनकम टैक्स रिलेटेड जो इश्यूज होते हैं उसको देखता है। तो यहाँ पर जो केस है, यहाँ पर केन हार गया और इंडियन इनकम टैक्स अथॉरिटी जीत गई। और इन्होंने कहा कि बिल्कुल जितने के शेयर यहाँ पे ट्रांसफर हुए हैं, जो भी यहाँ पर कैपिटल गेन किया गया था उस पर कैपिटल गेन्स टैक्स तो हम लगाएँगे। मगर मैं आपको ये बता दूँ कि केन ने उसके बाद I T A T के अलावा हाई कोर्ट में भी ये केस लेकर गए और कोशिश करी कि इनको कुछ रिस्पाइट मिल जाए, कुछ राहत मिल जाए यहाँ पर इस टैक्स को लेकर। मगर 2011 में इंडियन इनकम टैक्स अथॉरिटीज ने यह इंश्योर कर दिया कि ये कंपनी बिना इंडिया को कुछ पैसा दिए भाग ना जाए, क्योंकि 2011 में केन इंडिया ने यह कहा कि हम जो अपना इंडियन बिजनेस है हम बेच रहे हैं, हम यहाँ पे अब कुछ प्रॉफिट दिख नहीं रहा, वी आर गोइंग। तो इन्होंने डिसाइड किया कि जो केन इंडिया इनका जो वेंचर था, इंडियन वेंचर, इसका मेजॉरिटी स्टेक ये बेच देंगे वेदांता को। वेदांता है इंडियन कंपनी। तो इन्होंने काफ़ी कुछ अपना स्टेक बेच दिया, मगर इनकम टैक्स ने कहा कि नॉट सो फास्ट, यहाँ पे जो टेन परसेंट माइनॉरिटी स्टेक है ना, हम रखेंगे अपने पास। इन केस आप भाग गए, टैक्स आपने जो टैक्स लाइबिलिटी है आपने पे नहीं करी, तो ये हम रखेंगे विद अस, और साथ में कुछ आपका जो डिविडेंड भी है ये हम रखेंगे अपने पास। ना जो ये इशू है ये काफ़ी हद तक मेरे हिसाब से सॉल्व हो जाता बहुत ही छोटे लेवल के ट्राइब्यूनल्स में, इवन कोर्ट्स में।
मगर फिर भारत सरकार ने 2012 के बजट में इंट्रोड्यूस किया था रेट्रोस्पेक्टिव अमेंड टैक्स कोड। देखो, इसका मतलब ये है कि पहली बात तो इसमें ये लिखा हुआ था कि जो भी ऑफशोर डील्स है ना, वो भी होगी अब टैक्सेबल। और रेट्रोस्पेक्टिव मतलब कि ये अमेंडमेंट, ये संशोधन होने से पहले भी जो भी यहाँ पर डील्स हुई हैं उन पर भी भारत सरकार लगा सकती है टैक्स। और बाय द वे जो ये निर्णय था 2012 का, ये बहुत कंट्रोवर्शियल था, क्योंकि आप सोच कर देखिए, एक कंपनी इंडिया में काम कर रही है, अभी के लिए जो लॉ है उसके हिसाब से वो कोशिश कर रही है कि जितना टैक्स कम हो सके वो उतना टैक्स कम दे। हर कंपनी यही कोशिश करती है कि प्रॉफिट बढ़ाने के लिए टैक्स में जैसे भी वो कुछ लूप होल ढूंढ कर टैक्स कम दे। अब अचानक से सरकार कई साल बाद कहती है कि हम लेके आए हैं रेट्रोस्पेक्टिव कोई टैक्स कोड। इसमें क्या होगा कि पिछले पाँच साल में भी अगर आपने कोई डील करी है, कोई आपने शेयर्स ट्रांसफ़र किए हैं, उस पर भी हम लगाएंगे टैक्स। अब कंपनी कहेगी कि उस वक्त तो हमको पता था नहीं कि ये सब यहाँ पे एप्लीकेबल होगा, अब अचानक से आप ये कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स का जो इशू है ना, ये ना सिर्फ इंडिया में, ऑस्ट्रेलिया, इटली, दुनिया भर में एक काफ़ी कंट्रोवर्शियल इशू है। कंपनीज कहती है कि सरकार हमको एक्सप्लॉइट कर रही है, सरकार यहाँ पर यह कहती है कि कंपनीज लूप होल निकाल लेती है काफ़ी बार, इसलिए हमको टैक्स वापस वसूल करने के लिए ये रेट्रोस्पेक्टिव जो टैक्स कोड है ये लाना पड़ता है। अब इंडिया जब ये टैक्स कोड लेके आया था 2012 में, इस पर काफ़ी कंट्रोवर्सी हुई थी, कई लोगों ने उस वक्त इसकी आलोचना भी करी थी कि ये नहीं करना चाहिए। प्रणब मुखर्जी साहब ने अपनी जो बाद में इनकी एक किताब आई थी द कोलिशन ईयर्स, जहां पर इन्होंने बात करी अपनी पॉलिटिकल लाइफ की बिटवीन 1996 टू 2011, इन्होंने खुद कहा कि उस वक्त 2012 में डॉक्टर मनमोहन सिंह, सोनिया गांधी, चिदम्बरम, सिब्बल सबने अपोज किया था रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स को, मगर उस वक्त ब्यूरोक्रेट्स को, फाइनेंस मिनिस्टर को, जो ये खुद थे, इन्हें लगा कि यहाँ पर ये टैक्स इंट्रोड्यूस करना चाहिए। और यहाँ पे आप देख पाएंगे द हिंदू का आर्टिकल है 2012 का, Pranab Mukherjee defends IT tax amendment with retrospective effect. अब जो ये 2012 रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स वाली बात है, इसको लेकर एनडीटीवी ने भी अपने आर्टिकल में काफ़ी अच्छा यहाँ पे कवर किया है इसको। यहाँ पे आप देखेंगे ये कह रहे हैं कि जो 2012 में इंडिया ने रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स कोड इंट्रोड्यूस किया था, इससे गवर्नमेंट के पास और ज़्यादा पावर आ गई थी टू गो आफ्टर टैक्स। और बहुत सारे इंडस्ट्रियलिस्ट और जो और जो लॉ फर्म एसोसिएट्स थे, उन्होंने बाद में ये भी कहा कि जो 2012 की अमेंडमेंट थी ना, इसने बहुत सारे इश्यूज खराब कर दिए थे कई कंपनीज के लिए, और इंडिया में जो इन्वेस्टमेंट का माहौल है ये भी काफ़ी हद तक खराब हो गया था इस अमेंडमेंट की वजह से। अब इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह देखिए कि इवन दो जब एनडीए गवर्नमेंट फॉर्म हुई, यूपीए टू गवर्नमेंट जब इलेक्शन हार गई, फिर 2014 में बनी एनडीए गवर्नमेंट लेड बाय बीजेपी, तो उस वक्त के जो फाइनेंस मिनिस्टर थे अरुण जेटली साहब, इन्होंने ये कहा था कि देखो कि जो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स वाली बात है ये बिल्कुल ख़राब है, इसकी वजह से वोडाफोन, केन, कई जो कंपनीज हैं इनके साथ इश्यूज खड़े हो गए हैं और इंडिया में जो इन्वेस्टमेंट का माहौल है ये भी ख़राब हुआ है, हम इस एरर को दोहराएंगे नहीं। मगर तब भी जो cairn energy का केस है वहां पर इंडिया ने बार बार ये जो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स वाली बात है ये रिपीट करी एट द परमानेंट ट्रिब्यूनल। मगर फाइनली जो जजमेंट आया है उसमें सरप्राइजिंगली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात ऐड करी गई। आर्बिट्रेशन कोर्ट ने यहाँ पर यह कहा कि देखो इंडिया और यूके के बीच में है एक बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी और जो यहाँ पर शेयर्स ट्रांसफर किए थे cairn ने, ये आता है इन्वेस्टमेंट वाले पोर्शन के अंदर। तो इंडिया यहाँ पर उस टाइप के टैक्स यहाँ पे नहीं लगा सकता और इसलिए उन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि आईटी डिपार्टमेंट ने जो 10 परसेंट स्टेक अपने पास रख लिया था, उसमें ने कई शेयर उन्होंने बाद में बेच भी दिए थे टू रिकवर सम मनी। ये पैसा वापस देना होगा इंडिया को टू cairn uk और साथ में डैमेजेस के रूप में कुछ और मिलियंस ऑफ डॉलर्स भी पे करने होंगे टू cairn. तो जो टोटल अमाउंट है ये मोस्ट प्रॉब्ली दस हज़ार करोड़ से लेकर ग्यारह हज़ार करोड़ के आसपास का बन सकता है। तो इस तरीके से cairn इंडिया को मिलेगा ये सब पैसा। सो फाइनल क्वेश्चन आपके माइंड में ये आएगा, तो क्या इंडिया यहाँ पर 1.2 बिलियन के आसपास जो भी पैसा है हम पे करेंगे टू cairn? देखिए, ये डिपेंड करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के डिसीजन पर कि क्या फाइनली ये चाहते हैं कि जो ये इशू है ये बस ख़त्म किया जाए। ऑलरेडी इस इशू ने इंडिया की जो इमेज है एज एन इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन ये काफ़ी हद तक ख़राब करी है। हम जितना अपने आप को प्रमोट कर ले at World Economic Forum, at UN, जितने हम स्पीच दे दें, जब तक रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स जैसे जो इश्यूज हैं इंडिया में रहेंगे, हम कंपनीज को सरप्राइज करेंगे टैक्स के साथ और कंपनीज इंडिया छोड़ के भागेंगी, तो तब तक एक प्रॉपर इन्वेस्टमेंट का माहौल हम इंडिया में बना नहीं पाएंगे। नीड कहीं ना कहीं यही है कि यहाँ पर रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स से रिलेटेड जो हमारे कानून हैं इनको हम थोड़ा सा रिलैक्स करें, कंपनीज को इन्वाइट करें टू इन्वेस्ट इन इंडिया और इन फ्यूचर इस टाइप के जो केसेस हैं ये होने से पहले ही इनको अवॉइड करें। सो ये है एंड इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.